हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों आज इस वीडियो में हमारे साथ है ऑल न्यू tata punch. अभी जो आप अपने सामने इसका वेरिएंट देख रहे हैं ये इसका एडवेंचर रिदम वेरिएंट है, जो कि एडवेंचर वेरिएंट का ही एक एक्सटेंशन है, जिसमें आपको काफ़ी सारे फीचर्स जो हैं वो एक्स्ट्रा देखने को मिलते हैं, जिससे ये जो वाला वेरिएंट है ये काफ़ी most value for money variant बन जाता है tata punch का। गाड़ी के फ्रंट की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको इंडिकेटर देखने को मिलते हैं और साथ में उसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको हेलोजन हेडलैम्प्स ऑफर किए गए हैं। नीचे बम्पर में देखेंगे तो यहाँ पे आपको फॉग लैम्प्स देखने को नहीं मिलते, एज ए एसेसरी आप इसमें फॉग लैम्प इंस्टॉल करवा सकते हैं। गाड़ी के सेंटर में आएंगे तो यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक फिनिश में ग्रिल देखने को मिलती है टाटा के लोगों के साथ। टायर और डिज़ाइन में आपको इसकी बम्पर ग्रिल भी देखने को मिलती है रेडिएटर वाली, और ओवरऑल 195 mm की आपको ग्राउंड क्लियरेंस इस गाड़ी में ऑफर की गई है। काफ़ी ह्यूज और बोल्ड मस्कुलर लुक आपको tata punch में ऑफर की गई है, जो कि इस गाड़ी की रोड प्रेजेंस को और भी ज़्यादा बढ़ा देती है। गाड़ी की साइड प्रोफाइल की तरफ चलें तो ओवरऑल कुछ इस तरह की आपको इस गाड़ी की साइड प्रोफाइल देखने को मिलती है। सब 4 मीटर कैटेगरी में tata punch जो है वो फॉलो करती है, और अगर साइड प्रोफाइल देखें तो साइड से भी काफ़ी अच्छी लुक जो है आपको tata punch ऑफर कर देती है। व्हील्स की तरफ चलेंगे तो यहाँ पे आपको ब्लैक कलर के स्टील रिम्स ऑफर किए गए हैं अपोलो के टायर्स के साथ, जिनकी प्रोफाइल आपको 185 70 R15 देखने को मिलती है। ओ आर वी एम जो है आपको बॉडी कलर देखने को मिलते हैं टर्न इंडिकेटर के साथ में, और ये जो ओ आर वी एम से ये इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है। नीचे आपको क्लाइडिंग ऑफर की गई है दोनों डोर्स पे। ऊपर की साइड देखेंगे तो यहाँ पे आपको नॉर्मल एंटीना ऑफर किया गया है, शार्क फिन आपको इस वेरिएंट में देखने को नहीं मिलता। डोर हैंडल्स जो हैं वो भी आपको बॉडी कलर्ड ऑफर किए गए हैं, और डोर की अगर क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी हैवी डोर जो है आपको tata punch में फील होगा। क्रैश रेटिंग में इस गाड़ी को 5 आउट ऑफ 5 स्टार की क्रैश रेटिंग हासिल हुई है। फ्यूल टैंक की बात करें तो 37 लीटर्स का आपको इस गाड़ी में फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। रेयर प्रोफाइल की तरफ चलें तो कुछ इस तरह की आपको इस गाड़ी में रेयर प्रोफाइल ऑफर की गई है, जहां पे अगर आप टेल लैम्प्स देखेंगे तो कुछ इस तरह के आपको इस गाड़ी में टेल लैम्प्स ऑफर किए गए हैं। बैक प्रोफाइल में आएंगे तो यहाँ पे आपको पंच की बैजिंग मिलेगी, पीछे टाटा का लोगो, रिवर्स पार्किंग कैमरा, नीचे ब्लैक कलर का बम्पर देखने को मिलेगा। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको high mount stop lamp offer किया गया है। कोई भी वाइपर, वॉशर, डिफॉगर वगैरह आपको रियर विंडशील्ड पे देखने को नहीं मिलते। नीचे देखेंगे तो यहाँ रिवर्स पार्किंग कैमरा भी है, जिससे आप इजीली इस गाड़ी को पार्क कर सकते हैं, और उसके साथ में बम्पर में आपको दो रिफ्लेक्टर्स, साथ में रिवर्स लाइट भी ऑफर की गई है। अब अगर गाड़ी के बूट की तरफ चलें तो इस गाड़ी का जो बूट है वो भी आपको काफ़ी बड़ा ऑफर किया गया है। ओवरऑल 366 लीटर का बूट स्पेस जो है वो आपको इस गाड़ी में ऑफर किया गया है। साथ में आपको पार्सल ट्रे भी इस वेरिएंट में देखने को मिलती है। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको ट्रायंगल देखने को मिलता है और स्पेयर व्हील भी आपको इसी में मिलेगा। साथ में आपको पंचर रिपेयर किट भी मिलेगी। स्पेयर व्हील जो है वो भी आपको 15 इंची का देखने को मिलता है इस वेरिएंट में।
ये तो था गाड़ी का ओवरऑल एक्सटीरियर से। अब चलेंगे गाड़ी के इंटीरियर में और देखेंगे आपको इंटीरियर में क्या कुछ ऑफ़र किया गया है। तो चलिए सबसे पहले ड्राइवर डोर खोलते हैं। जैसे ही आप इस गाड़ी का ड्राइवर डोर खोलेंगे तो कुछ इस तरह का आपको इंटीरियर देखने को मिलता है tata punch में। ड्राइवर डोर की बात करें तो कुछ इस तरह का आपको ड्यूल टोन कलर में ड्राइवर डोर देखने को मिलता है, जिसमें नीचे आपको स्पीकर की प्लेसमेंट, साथ में बॉटल होल्डर और ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको पावर विंडो की स्विचेज ऑफर की गई हैं। गाड़ी के इंटीरियर की साइड देखेंगे तो कुछ इस तरह का आपको इंटीरियर देखने को मिलता है tata punch में। ड्यूल टोन कलर का जो इंटीरियर है वो आपको tata punch में ऑफर किया गया है, जो कि देखने में काफ़ी ही प्रीमियम लगता है। गाड़ी की अगर स्टेयरिंग की तरफ चलें तो यहाँ पे आपको डी कट में इसका जो स्टेयरिंग व्हील है वो ऑफर किया गया है। अगर स्टेयरिंग के राइट साइड में देखें तो यहाँ पे आपको कोई भी कंट्रोल्स देखने को नहीं मिलते, लेकिन अगर आप इसके लेफ्ट साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको म्यूजिक सिस्टम के कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं। कीज़ की बात करें तो कुछ इस तरह की आपको इस गाड़ी में फ्लिप की देखने को मिलती है, जिसमें ऊपर की side lock, follow me, headlamps और नीचे अनलॉक का बटन देखने को मिलता है। इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर की बात करें तो कुछ इस तरह का आपको एनालॉग इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर देखने को मिलता है tata punch में। जैसे ही आप इसको की लगाएंगे तो ये पूरा स्टार्ट होके एक राउंड कंप्लीट करके वापस अपनी जगह आ जाता है। लेफ्ट साइड में जो टेकोमीटर है, राइट साइड में स्पीडोमीटर आपको 220 की मार्किंग के साथ मिलता है और नीचे आपको यहाँ सेंटर में एमआईडी देखने को मिलती है, जिससे आप इसके फीचर्स वगैरह जैसे trip, distance to empty, fuel वगैरह सब कुछ चेक कर सकते हैं। उसके बाद गाड़ी के राइट साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको स्क्वायर शेप में एसी वेंट्स ऑफर किए गए हैं। उसके साथ में नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन, साथ में हेडलाइट को एडजस्ट करने वाली स्विच भी देखने को मिलती है। लेफ्ट साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको सात इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलता है, जो कि सपोर्ट करता है एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले वगैरह जैसे कनेक्टेड फीचर्स को। और अगर इस म्यूजिक सिस्टम की टच की बात करेंगे तो टच भी आपको डिसेंट सा देखने को मिलता है इस म्यूजिक सिस्टम का। उसके बाद अगर देखेंगे नीचे तो यहाँ पे आपको एसी वेंट्स जो हैं वो ऑफर किए गए हैं। अगर इस गाड़ी के स्पीकर्स की बात करें तो इस गाड़ी के चारों डोर्स में आपको चार स्पीकर्स देखने को मिलते हैं। और उसके बाद नीचे ये देखेंगे तो यहाँ पे आपको मैनुअल एसी और हीटर देखने को मिलता है। और साथ में देखेंगे तो यहाँ पे इसकी नॉब भी आपको ऑफर की गई है, जिससे कि आप इसका टेम्परेचर वगैरह एडजस्ट मैनुअली कर सकते हैं। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको टाइप ए सॉकेट मिलता है, साथ में ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी देखने को मिलता है। उसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ स्पेस दी गई है जहाँ पे आप अपना सामान वगैरह स्टोर कर सकते हैं। पियानो ब्लैक फिनिश के साथ में आपको गियर नॉब देखने को मिलता है, फाइव फ्रंट के लिए गियर्स हैं और एक रिवर्स। पार्किंग ब्रेक आपको क्रोम टिप के साथ में देखने को मिलती है। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो कप होल्डर्स भी जो हैं वो ऑफर किए गए हैं। एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में आपको फ्रंट सीट्स ऑफर की गई हैं फैब्रिक में। और अगर इनके कंफर्ट की बात करें तो कंफर्ट भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। ग्लव बॉक्स की बात करें तो ग्लव बॉक्स भी आपको इस गाड़ी में काफ़ी बड़े साइज़ का देखने को मिलता है, जिसमें कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह ईजिली रख पाएंगे, कोई भी दिक्कत वगैरह आपको उसमें नहीं आएगी।
उसके बाद डोर्स पे देखेंगे तो चारों डोर्स पे आपको चार स्पीकर्स देखने को मिलते हैं और ट्विटर्स भी। उसके बाद ऊपर की साइड देखेंगे तो यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर ऑफर किया गया है पैसेंजर साइड में। यहाँ पे आपको हेलोजन में लाइट देखने को मिलती है, साथ में माइक की प्लेसमेंट भी देखने को मिलेगी। फिक्स ग्रैब हैंडल्स देखने को मिलते हैं और ड्राइवर साइड सनशेड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको टिकट होल्डर देखने को मिलता है। आईआरवीएम आपको डे नाइट एडजस्टमेंट के साथ में देखने को मिलता है, जिससे कि अगर आप रात में ट्रैवल करते हैं तो जो पीछे से आने वाली लाइट है उसको ये डिम कर देता है। ओवरऑल देखें तो कुछ इस तरह का आपको tata punch में सब कुछ ऑफर किया गया है फ्रंट में। अब चलते हैं गाड़ी की बैक प्रोफाइल में और देखते हैं आपको बैक प्रोफाइल में क्या कुछ ऑफर किया गया है। तो जैसे ही आप इस गाड़ी के बैक डोर पे चलेंगे तो जो बैक डोर्स हैं इस गाड़ी में वो आपको स्विफ्ट और बीट की तरह देखने को मिलते हैं। इस कुछ इस तरह से आपको ऊपर से इनको ऑपरेट करना पड़ेगा। और पीछे की सीट्स की अगर बात करें तो यहाँ पे जो स्पेस है वो भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। पीछे से अगर देखेंगे तो यहाँ पे पीछे वाली सीट्स का जो कंफर्ट है वो भी बेहतरीन है। पीछे आपको फिक्स हेडरेस्ट देखने को मिलते हैं। अंडर थाई सपोर्ट जो है वो पीछे वाली सीट्स पे आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है और रियर एसी वेंट्स आपको पीछे देखने को नहीं मिलते। और बैक डोर पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स, नीचे बॉटल होल्डर देखने को मिलती है और साथ में जो पीछे वाला डोर है वो भी आपको ड्यूल टोन कलर में ही ऑफर किया गया है। तो दोस्तों ये तो था tata punch के एडवेंचर रिदम वेरिएंट का एक छोटा सा Walkaround रिव्यू। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you.